Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर वो है किस तरीके से हमने Table View को इम्प्लीमेंट करना है with the help of custom cell, और साथ में हमने जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसको कस्टमाइज़ करना है और एक नई टेक्निक सीखेंगे जिसकी हेल्प के साथ आप मल्टीपल सिलेक्शंस जो हैं वो परफॉर्म कर सकते हैं Table View के अंदर। तो चलिए पहले मैं आपको सिमुलेटर के अंदर मेरे पास जो लाइव रनिंग एग्जांपल है उसकी मैं आपको वर्किंग बता देता हूँ, फिर आपको पता चलेगा किस तरीके की एग्जांपल आज हम आज हमने डेवलप करनी जो है वो सीखनी है। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिमुलेटर के अंदर मैंने जो मोबाइल की कंपनीज के जो नेम्स हैं उनको as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवाया है। इस बार मैंने जो Table View यूज़ किया था वो किया है कस्टम सेल। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हर एक मोबाइल कंपनी के आगे मैंने एक सर्कल जो है वो डिस्प्ले करवाया हुआ है ग्रीन कलर का। बेसिकली ये अनचेक्ड सिलेक्शन है और जैसे ही मैं किसी रो के ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे मैंने सैमसंग के ऊपर क्लिक किया रो के ऊपर, तो आप देख पा रहे हैं मेरा जो सर्कल है वो टिक की फॉर्म के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो चुका है। तो ये बेसिकली मेरे पास असेस्ड फोल्डर के अंदर दो इमेजेस हैं, ये पीएनजी फॉर्मेट के अंदर हैं। तो इन्हीं को हेल्प के साथ मैंने इस तरीके का जो एक कस्टमाइज सिलेक्शन जो प्रोसेस है वो यहाँ पे जो है वो डिस्प्ले करवाया है। और मैं यहाँ पे अगर मल्टीपल सिलेक्शन जो है वो परफॉर्म करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं मल्टीपल टिक के जो साइन है वो यहाँ पे हर एक सिलेक्टेड मोबाइल कंपनी के आगे जो है वो डिस्प्ले हो चुका है। चलिए मैं अगर कोई सिलेक्टेड रो को फिर से क्लिक करता हूं तो आप देख पा रहे हैं पर्टिकुलर रो जो है वो डी सिलेक्ट हो चुकी है। इस तरीके से मैं सिलेक्शन और डी सिलेक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकता हूं। और अगर मैं डन बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो मैं आपको आउटपुट विंडो के अंदर जो है वो दिखा पाऊंगा कि मेरे पास लिखा आ चुका है कि you have selected following mobile companies. सबसे पहले मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर रखा है मोबाइल मोटोरोला, उसके बाद में ओप्पो और उसके बाद में नोकिया। तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं मैंने ओप्पो सेलेक्ट किया है, मोटोरोला सेलेक्ट किया है और नोकिया सेलेक्ट किया है। तो इस तरीके से आप जो है मल्टीपल सिलेक्शंस का जो डेटा है उसको आप फैच करवा सकते हैं कि यूज़र ने कौन-कौन सी रो को जो है वो सिलेक्ट करवाया है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टूडेंट, यही एग्जाम्पल आज हमने डेवलप करनी सीखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है।
काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के अंदर इस तरीके की जो इम्प्लीमेंटेशन की जो ज़रूरत है वो आपको पड़ेगी, इसलिए ये एग्जाम्पल सीखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और सिंगल सिलेक्शन किस तरीके से परफॉर्म करते हैं अगर उसके बारे में भी आप सीखना चाहते हैं तो हमारी जो इससे पिछला वीडियो ट्यूटोरियल हमने चैनल के ऊपर अपलोड किया है वो आप ज़रूर एक बार जो है वो देख लें। तो ये जो पार्ट है ये उसी का ही कंटिन्यूशन के अंदर पार्ट है, इसमें हम मल्टीपल सिलेक्शन को परफॉर्म करेंगे और इससे पिछले वाले वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर हमने सिंगल सिलेक्शन को जो है वो यूज़ किया था। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर मैं थ्योरेटिकली थोड़ा सा ओवरव्यू इसका आपको बताऊं तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरे थ्योरेटिकल व्यू के अंदर, थ्योरी के अंदर कि मैंने यूआई Table View क्लास को जो है वो यूज़ किया है। तो यूआई Table View iOS की बिल्ट इन क्लास है, इसकी हेल्प के साथ आप जो है किसी भी डेटा सोर्स से जो डेटा है उसको आप as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवा सकते हैं। एक Table View को मैनेज कौन सी क्लास करती है, अगर आपको वो कोई पूछे तो आप बताना पड़ेगा आपको कि यूआई Table View कंट्रोलर जो क्लास है वो हमारी यूआई Table View जो बेसिक क्लास क्लास है उसकी एक सुपर क्लास है जिसको हम Table View कंट्रोलर क्लास भी जो है वो कहते हैं। तो चलिए हमने इस एग्जांपल के अंदर दो मेथड्स जो हैं वो आ, हमने डेलीगेट्स और protocols के यूज़ किए हैं Table View के। तो पहला है डिड सिलेक्ट रो एट। जब कोई यूज़र किसी पर्टिकुलर रो को सिलेक्ट करने की कोशिश करता है तो delegate हमें बताता है कि रो जो है वो सिलेक्टेड हो चुकी है। तो इसी मेथड के थ्रू हम जो है वो डिटेक्ट करते हैं। जो कोडिंग है सिलेक्शन की वो हम इस मेथड के अंदर जो है वो परफॉर्म करेंगे। और did deselect row at name से आपको पता चल रहा है कि जब कोई यूज़र किसी सिलेक्टेड रो को जो है वो डी सिलेक्ट करता है, उसके ऊपर दोबारा से क्लिक करता है, तो हमारा delegate बताता है कि पर्टिकुलर रो जो है वो डी सिलेक्ट जो है वो हो चुकी है। चलिए फ्रेंड्स Students, अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली ये वाली एग्जांपल जो है हमने किस तरीके से डेवलप करनी है। तो मैं इस पूरे प्रोजेक्ट को स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ और एक नए प्रोजेक्ट के साथ हम जो है वो शुरुआत करेंगे। तो फ्रेंड्स Students, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ में कहीं कहीं पे भी आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट करके या फिर हमें ईमेल करके डायरेक्टली बता सकते हैं, ताकि हम उसका जो सोल्यूशन है वो आप तक कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द पहुंच पाए।
चलिए यहाँ पे सबसे पहले फाइल न्यू एक प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट करेंगे। अब आपने सिंगल व्यू एप्लीकेशन जो है वो डेवलप करनी है, नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब आपने जो एग्जांपल आप डेवलप करने जा रहे हैं उसकी जो नेम है वो आपने प्रोवाइड करना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ UI table view multiple selection custom cell. तो बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल के लिए वो है स्विफ्ट। और अब हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब हमने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट करना है ताकि हम उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो आज की सारी एग्जांपल का जो सोर्स कोड है वो सेव करवा पाएँ। तो इस तरीके से मैं एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ। इस फोल्डर को क्रिएट कर देते हैं और इस फोल्डर के अंदर सारा प्रोजेक्ट जो है वो हम क्रिएट कर देते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का वर्जन है यहाँ पे मेरे पास वो है फाइव, और अगर मैं आपको XCode का वर्जन यहाँ पे दिखाऊं तो वो है टेन पॉइंट टू पॉइंट वन, और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो सबसे पहला काम यही है हमारा कि हमने जो है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो यहाँ पे रेडी करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं। अब आपने यहाँ पे जो है आप देख पा रहे हैं स्टोरी बोर्ड। तो स्टोरी बोर्ड के अंदर आपने ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो तैयार करना है। तो एग्जाम्पल के अकॉर्डिंगली सबसे पहले हमारे पास जो है दो इमेजेस जो हैं वो होनी चाहिए, एक अनचेक के लिए और एक किसी रो की सिलेक्शन टाइम पे जो हमने टिक डिस्प्ले करवानी है उसके लिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास दो इमेजेस जो हैं वो अवेलेबल हैं। दोनों का ही जो साइज़ अगर मैं आपको दिखाऊं तो वो मैंने विड्थ और हाइट जो है वो 50 बाय 50 जो है पहले से ही सेट करके रखी हुई है, ताकि ये एक स्क्वायर की शेप में जो है मेरे पास डिस्प्ले हो और देखने में काफ़ी अच्छा जो है वो लगेगा। तो दोनों इमेजेस को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ माउस की हेल्प के साथ और इसे आपने असेस्ट फोल्डर के अंदर जो है वो लेके आना। तो पहले असेस्ट फोल्डर को सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, और अब दोनों इमेजेस को जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस ऐप आइकॉन के नीचे। तो चलिए दोनों ही जो मेरे पास इमेजेस हैं वो प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट हो चुकी है। अब हमने डेवलपमेंट जो है वो स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो यहाँ पे डेवलप करेंगे। पहला काम है हमने इसके ऊपर क्लिक करना है, स्टोरी बोर्ड के ऊपर व्यू को सिलेक्ट करेंगे और एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद जो इसका बैकग्राउंड कलर है वो आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं येलो कलर जो है वो प्रोवाइड करता हूँ। <clears throat> अब आपने लाइब्रेरी आइकॉन के थ्रू Table view, टेबल सर्च करने की कोशिश करनी है और इस Table View को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब आप चाहते हैं कि इस Table View को जो है वो हम सारी मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर जो है वो डिस्प्ले करवा पाएँ, तो उसके लिए इसके जो कंस्टेंट्स हैं वो सेट करेंगे। तो कंस्टेंट सेट करते हैं यहाँ से, चारों साइडों से आपने ज़ीरो ज़ीरो करना है और इसको ऐड कर देते हैं एज ए कंस्टेंट। तो अब आपका नेक्स्ट स्टेप जो है वो है आपने यहाँ पे प्रोटोटाइप सेल्स जो है, जो इसकी एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर प्रॉपर्टी है, इसको आपने वन करना है ताकि एक सेल जो है वो क्रिएट हो पाए। और साइज इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे जो रो की हाइट है वो आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो है वो हंड्रेड एंटर करता हूँ और इसी तरीके से आपने Table View सेल को सिलेक्ट करना है और इसकी भी जो रो की हाइट है वो आपने देनी है हंड्रेड। तो चलिए यहाँ पे जो Table View सेल की जो रो की हाइट है वो भी आपने हंड्रेड कर दी है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाएंगे और यहाँ पे जो आइडेंटिफायर का नेम है वो आप कोई भी नेम यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सेल लिया, सेल क्यों लिया, क्योंकि इसी आइडेंटिफायर नेम को हम कोडिंग के अंदर यूज़ करेंगे। तो एक बात आपने ध्यान में रखनी है कि जो आइडेंटिफायर यहाँ पे आप यूज़ करेंगे सेम आइडेंटिफायर नेम आपको कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए अब हमने इस Table View के delegate और डेटा सोर्स जो है वो सेट करने हैं। तो कंट्रोल की को प्रेस करते हुए कीबोर्ड पे माउस की हेल्प के साथ इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे व्यू कंट्रोलर के ऊपर, और इसी तरीके से फिर से इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे व्यू कंट्रोलर के ऊपर, और delegate और डेटा सोर्स दोनों ही हमने जो है वो सेट करने हैं। तो अब हम जो है इस सेल को क्रिएट करने के लिए एक image और एक लेबल, दो यूआई एलिमेंट्स को जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस लाइब्रेरी से। तो सबसे पहले image व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे। इस image व्यू का जो हमने साइज़ है वो यहाँ पे जो विड्थ है वो देनी है 50 और हाइट भी जो देनी है 50। तो चलिए इस image व्यू को हम वर्टिकली अलाइन करते हैं आ, सेंटर में, और यहाँ से इसकी जो अलाइनमेंट है वर्टिकल इन कंटेनर वो सेट करेंगे। और अब हमने इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं, पहले ट्रेलिंग और विड्थ और हाइट जो है दोनों ही सेट करने हैं और यहाँ पे ऐड करेंगे एज ए कंस्ट्रेंट। तो चलिए अब हमने कोई भी एक image जो है वो यहाँ पे सेट करके देख लेनी है ताकि वो करेक्टली डिस्प्ले हो पाए। तो यहाँ पे मैं अनटिक वाली जो आ, image है वो यहाँ पे सेट कर देता हूँ। अब मैं लाइब्रेरी के थ्रू एक लेबल को जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस स्टोरी बोर्ड के ऊपर। तो चलिए इसकी जो आ, विड्थ जो है वो मैं थोड़ी सी इंक्रीज कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ एप्पल, कंपनी का नेम, मोबाइल कंपनी का नेम, और इसकी जो फॉन्ट साइज़ है वो 24 कर देता हूँ। और अब हमने इस लेबल के जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं, टॉप, ट्रेलिंग, लीडिंग और बॉटम, और इसे ऐड एज ए कंस्ट्रेंट जो है वो हम सेट करेंगे। तो चलिए दोनों ही जो यू आई एलिमेंट्स हैं वो उनको हमने प्लेस कर दिया है अपने सेल के अंदर। अब हम जो है इस टेबल व्यू सेल की जो एक कस्टम क्लास जो है वो क्रिएट करेंगे। तो वो किस तरीके से आपने क्रिएट करनी है वो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इस प्लस वाले साइन के ऊपर, न्यू फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपने कोकोआ टच क्लास जो है वो ऐड करनी है। अब मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो क्लास आपने क्रिएट करनी है वो किस क्लास की सब क्लास होनी चाहिए, वो क्लास जो इसकी सुपर क्लास होगी वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है यूआई टेबल व्यू सेल। और अब हमने यहाँ पे क्लास का जो नेम है वो प्रोवाइड करना है माई टेबल व्यू सेल। तो चलिए अब मैं इस नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब मैं यहाँ पे जो है इस फाइल को जो है वो क्रिएट कर देता हूँ, कोकोआ टच क्लास फाइल को जो है वो क्रिएट कर देते हैं। My table view cell class जो है वो हमारी बन चुकी है। अब हमने इसको टेबल व्यू सेल के साथ जो है वो अटैच करना है, तो बड़ा ही इजी है। स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं और यहाँ पे सेल को सिलेक्ट करेंगे, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर चलते हैं और क्लास जो है वो यहाँ पे सेट करनी है। क्लास का नेम आप जैसे ही टाइप करने की कोशिश करेंगे तो पूरा नेम अपने आप ही जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा। एंटर प्रेस आपने करना है। तो चलिए क्लास जो है वो सेट हो चुकी है सेल के साथ। अब हमने इन दोनों ही यूआई एलिमेंट, इमेज और लेबल, इन दोनों के जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट करने हैं। तो उसके लिए हम असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं। यहाँ पे बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे जो क्लास सेलेक्ट करूँगा वो करूँगा जो अभी हमने यहाँ पे क्लास जो है क्रिएट की है माई टेबल व्यू सेल। इसके अंदर जाएंगे, इसके अंदर अब हमने इस इमेज का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। आ, बड़ा ही आसान है, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इसे my table view cell class के ऊपर, और यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज और इसको कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने यहाँ पे एक लेबल जो लिया था, लेबल का भी जो आईबी आउटलेट है कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे माई लेबल। तो चलिए दोनों को हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं।
अब हमने करना क्या है, अब हमने यहाँ पे एक वेरिएबल जो है वो क्रिएट करना है। तो सबसे पहले स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं और बाकी विंडोज़ को मैं अनहाइड कर देता हूँ और इस माई टेबल व्यू क्लास के अंदर चलते हैं, इसको मैं सेव कर देता हूँ। और अब मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि एक वेरिएबल जो है वो हमने यहाँ पे क्रिएट करना है ताकि हर एक सेल को पता करवा पाएँ, हर एक सेल के बैकएंड पे हम चेक करवा पाएँ कि वो क्या सिलेक्टेड है या अनसिलेक्टेड है या डी सिलेक्टेड है या सिलेक्टेड है। तो उसके लिए एक वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट करेंगे, is checked उसका नेम रखेंगे और इसको बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू देंगे फॉल्स। चलिए मैं इसको सेव कर देता हूँ एक बार। अब हमने उसी तरीके से फिर से व्यू कंट्रोलर के अंदर जाना है और यहाँ पे अब हम बाकी का जो कोडिंग वाला प्रोसेस है वो यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे कोडिंग करने से पहले जो मेरा स्टोरी बोर्ड के अंदर टेबल था इसका जो आईबी आउटलेट है वो हम क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं, बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ। और हमने क्लास जो मैनुअली यहाँ पे सिलेक्ट करनी है वो करनी है व्यू कंट्रोलर, और इसके अंदर हमने जो है वो इस टेबल व्यू का जो आईबी आउटलेट है कंट्रोल की को प्रेस करते हुए जो है वो क्रिएट करना है। और आईबी आउटलेट का जो नेम है वो हमने यहाँ पे प्रोवाइड करना है माई टेबल। इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए आईबी आउटलेट जो है वो मेरा बन चुका है। तो चलिए अब मैं स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलता हूँ और बाकी विंडोज़ को अनहाइड कर देते हैं। और अब हम यहाँ पे व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलते हैं और अब हमने यहाँ पे जो कोडिंग है वो अप्लाई करनी है। तो कोडिंग बड़ी ही इजी है। सबसे पहले आपके पास जो डेटा आप डिस्प्ले करवाना चाहते हैं टेबल व्यू के अंदर, वो डेटा किसी ना किसी फॉर्मेट के अंदर होना चाहिए। तो आज की एग्जांपल के लिए हम जो एरे है, स्ट्रिंग एरे है, उसको यूज़ करेंगे। तो बड़ा ही सिंपल है स्ट्रिंग एरे क्रिएट करना। यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं, किस टाइप का होगा ये, बेसिकली स्ट्रिंग एरे होगी, फ़ोन कंपनी लिस्ट। और अब आपने यहाँ पे डायरेक्टली जो डबल कोट के अंदर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ के जो नेम है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो लिस्ट आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चार पांच कंपनीज़ के जो नेम्स हैं वो लिख देता हूँ, Nokia, Motorola, M I mobile, Oppo और लास्ट में हम लिखेंगे लावा। तो चलिए यहाँ पे डेटा सोर्स जो है वो हमारा रेडी है। अब हमने क्योंकि टेम्परेरी एक स्ट्रिंग एरे और यूज़ करनी है ताकि और अब हम यहाँ पे जो टेम्पररी जो सिलेक्टेड लिस्ट है, जो सिलेक्शन यूज़र ने की है, उसका डेटा भी हमें कहीं ना कहीं स्टोर करवाना है। तो उसके लिए एक एरे और हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और इस एरे का जो नेम है वो हम रखेंगे सिलेक्टेड इंडेक्सेस। और चलिए इसको भी एज ए स्ट्रिंग एरे जो है वो हम यूज़ करेंगे, मगर इस बार जो एरे हम यूज़ करेंगे वो एक ब्लैंक एरे जो है वो होगी। तो चलिए अब हमने करना क्या है, अब हमने जो Table View को जब हम इम्प्लीमेंट करते हैं तो जो उसकी कोडिंग है वो हम करेंगे। बड़ा ही इजी है, यहाँ पे यूज़ करेंगे एक्सटेंशन। तो काफ़ी सारे वीडियो ट्यूटोरियल जो है वो हम इस चैनल के ऊपर इसके रिगार्डिंग जो है वो अपलोड कर चुके हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा व्यू कंट्रोलर और दो प्रोटोकॉल जो हैं वो यूज़ करूँगा, U I table view delegate और साथ में U I table view data source. तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जब भी आपने protocols को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो आपको कोड करने पड़ेंगे। तो उनको कोड करने के लिए आपको यहाँ पे फिक्स पे क्लिक करना पड़ेगा। तो आप देख पा रहे हैं दो मेथड्स जो हैं जो कंपलसरी हैं उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। इसके अंदर हमने सबसे पहले कोडिंग करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहला मेथड है हमारे पास नंबर ऑफ रोज जो है वो सेक्शन के अंदर कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे जो हमारी फ़ोन कंपनी लिस्ट वाली एरे थी उसके जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं उतनी रोज़ जो है वो Table View के अंदर जो है वो होगी। अब हमने यहाँ पे जो है सेल फॉर रो एड इस तरीके का जो पैरामीटराइज मेथड है इसको कोड करना है। तो बड़ा ही इजी है कोड करना, उसके लिए हम यहाँ पे कोडिंग करेंगे। तो एक बार आप कोड जो है वो देख लें। सबसे पहले लेट और यहाँ पे यूज़ करेंगे सेल। अब आपने माई टेबल जो आपका आईबी आउटलेट था उसके through D Q reusable cell जो मेथड है वो कॉल करना है। आइडेंटिफायर में सेल लिखेंगे, यहाँ पे इंडेक्स पाथ लिखेंगे और इसको हमने टाइप कास्ट करना है as a my table view cell जो क्लास आपने क्रिएट की थी कस्टम क्लास। तो अब आप पूछेंगे यहाँ पे सेल हमने क्यों यूज़ किया, तो मैंने आपको पहले ही बताया था इस सेल के आइडेंटिफायर के अंदर जो नेम आपने यहाँ पे यूज़ किया है सेम नेम आपको कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलते हैं और अब हम फर्दर जो कोडिंग है वो करेंगे। तो सबसे पहले सेल के साथ जो है हम उसकी जो image है माई इमेज जो आईबी आउटलेट था कस्टम क्लास के अंदर उसकी जो इमेज है वो सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, यूआई इमेज के थ्रू हम फेच करेंगे डेटा को, नेम्ड पैरामीटर को यूज़ करेंगे और यहाँ पे कौन सी इमेज को डिस्प्ले करवाएंगे, अनटिक वाली। तो एक बार आपको मैं इमेज दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ये वाली जो इमेज है अनटिक वाली, इसको सबसे पहले बाय डिफ़ॉल्ट हम जो है वो डिस्प्ले करवाएंगे सेल की इमेज व्यू के अंदर।
अब आपने सेल का जो माई लेबल है उसको सेट करना है, उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, फ़ोन कंपनी लिस्ट में से आएगा। कौन सा डेटा होगा, इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू असेस करेंगे और यहाँ पे सेल को जो है वो हम रिटर्न करेंगे। और एक बात और मैं आपको बता दूं, जब भी किसी सेल को हम सिलेक्ट करते हैं या यूज़र सेलेक्ट करने की कोशिश करता है तो उसका कलर जो है वो ग्रे कलर का आता है। तो वो ग्रे कलर हम नहीं चाहते डिस्प्ले करवाना सिलेक्टेड रोज़ के अंदर, तो उसको ग्रे ना हो इसलिए हम सेल की जो सिलेक्शन स्टाइल है उसको हम करेंगे नन। तो चलिए ये कोड भी हमने यहाँ पे कर दिया। अब हम जो कोड लिखेंगे वो करेंगे जब यूज़र किसी रो के ऊपर क्लिक करेगा या सिलेक्ट करने की कोशिश करेगा, तब हम जो, आ, जो मेथड कोड करेंगे वो हमारा मेथड होगा did select. तो जैसे ही did select यहाँ पे लिखते हैं तो हमारे पास एक मेथड निकल के आता है did select row at, parameterize method है। इसके अंदर हम जो कोडिंग है वो करेंगे। तो कोडिंग बड़ी ही इजी है। यहाँ पे वेरिएबल लेंगे सेल माई टेबल के थ्रू जो उसकी सिलेक्टेड सेल है, जो रो नंबर है सिलेक्टेड सेल का रो नंबर है वो यहाँ पे फेच करेंगे इंडेक्स पाथ के थ्रू, उसको टाइप कास्ट करेंगे माई टेबल व्यू सेल जो कस्टम क्लास थी उसके थ्रू, और सेल के अंदर जो हमारा is checked जो वेरिएबल था, मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ आपको। माई टेबल व्यू सेल के अंदर जो is checked मेरा यहाँ पे वेरिएबल है, इसकी वैल्यू को हम जो है बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स करेंगे और बाद में जैसे यूज़र सेलेक्ट करेगा यहाँ पे हम जो है वो ट्रू करेंगे। अब हमने ट्रू करने के बाद सेल की जो माई इमेज है उसकी इमेज को सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, उसी तरीके से यूआई इमेज से आएगा। यहाँ पे हम नेम्ड पैरामीटर यूज़ करेंगे और आ, इसको कौन सी इमेज पास करेंगे, टिक वाली इमेज जो है वो पास करेंगे। अब हमने सिलेक्टेड इंडेक्सेस के अंदर जो है वो अपेंड करना है डेटा। कौन सा डेटा अपेंड करेंगे, आ, जिस रो का नंबर हम सिलेक्ट करने जा रहे हैं या यूज़र सेलेक्ट करेगा उसका जो रो नंबर है वो इंडेक्स पार्ट डॉट रो के थ्रू जो है हम वो हम अपनी जो temporary एरे है यहाँ पे हमने जो क्रिएट की थी इसके अंदर जो है वो स्टोर करेंगे। अब हमने क्योंकि आउटपुट विंडो के अंदर जो डेटा है वो डिस्प्ले करवाना है कि आपने कौन सी रो जो है वो सिलेक्ट की है, तो यहाँ पे लिखेंगे you have selected phone company और इसको स्ट्रिंग इंटरपोलेशन यूज़ करेंगे। फ़ोन कंपनी लिस्ट में से डेटा को पिक करेंगे, कौन सा डेटा होगा वो हम इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू जो है वो असेस करेंगे। अब हमने जो कोडिंग करनी है वो करनी है कोडिंग जब यूज़र किसी सिलेक्टेड रो को जो है वो फिर से क्लिक करने की कोशिश करेगा, कहने का मतलब किसी पर्टिकुलर रो को डी सेलेक्ट जब करेगा। तो अब हमने यहाँ पे did D select इस तरीके का मेथड जो है वो कोड करना है। कोडिंग बड़ी ही इजी है। सबसे पहले सेल की रेफरेंस लेनी है, जो सेलेक्ट, जो सेल हम डी सेलेक्ट करने जा रहे हैं या यूज़र डी सेलेक्ट करने जा रहा है उसकी माई टेबल के थ्रू जो है वो रेफरेंस लेंगे। इंडेक्स पाथ और यहाँ पे इसको टाइप कास्ट करेंगे as a my table view cell. Cell का जो वेरिएबल था is checked उसको हम फॉल्स करेंगे। और अब हमने सेल की जो माई इमेज है, आ, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ माई इमेज, उसकी इमेज जो है वो सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, यूआई इमेज को यूज़ करेंगे, नेम्ड पैरामीटर को यूज़ करेंगे और इसको पास करेंगे अनटिक, जो हमारा ग्रीन सर्कल था वो, वो वाली इमेज। और यहाँ पे जो है वो अब हम इंडेक्स टू रिमूव, क्योंकि हम जो जो रो जो सिलेक्ट करने जा रहे हैं, जो जो यूज़र सिलेक्ट करता जाएगा रो को, वो हम इस टेम्परेरी एरे में स्टोर करते हैं। और जब यूज़र उस रो को डी सेलेक्ट करेगा तो हमें इस एरे में से वो वाली पर्टिकुलर जो इंडेक्स की वैल्यू है वो रिमूव भी करनी है। तो इसीलिए हम यहाँ पे इस तरीके से कोड जो है वो यूज़ करेंगे, रिमूव इंडेक्स टू रिमूव, और कौन सा इंडेक्स नंबर है वो कहाँ से आएगा, वो index selected indexes dot first index, और यहाँ पे जो डेटा है वो हम सर्च करेंगे, कौन सा डेटा वो हम सर्च करेंगे इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू पर्टिकुलर रो नंबर को जो है वो हम रिमूव करेंगे इस तरीके से। अब हमने सिलेक्टेड इंडेक्सेस डॉट रिमूव इस तरीके का मेथड यूज़ करना और इसको पास क्या करेंगे, पर्टिकुलर इंडेक्स की वैल्यू, कौन से नंबर वाली, कौन से नंबर वाले एलिमेंट को हमने एरे में से रिमूव करवाना है। अब हम यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे और यहाँ पे यूज़ करेंगे you have deselected phone company, और यहाँ पे लिखेंगे phone company list dot, sorry यहाँ पे square bracket index path dot row. चलिए अब हमने डी सेलेक्ट रो के टाइम कौन सी कोडिंग जो है एग्जीक्यूट करवानी है वो भी यहाँ पे कोड कर दी है। अब हमारा जो एक काम यहाँ पे रह चुका है वो अब मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख लेते हैं क्या आ, यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है इंडेक्स टू रिमूव। इसको हमने जो है वो फोर्सली अनरैप करना है, तो यहाँ पे इस तरीके से अनरैप करते हैं, एक्सक्लेमेशन साइन जो है वो यहाँ पे टाइप करेंगे। अब हमने यहाँ पे जो मेन डोर स्टोरी बोर्ड के अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, हमने यहाँ पे जो डन का बटन है ऊपर डिस्प्ले करवाना है नेविगेशन बार के अंदर, तो उसके लिए सबसे पहले इस व्यू कंट्रोलर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो है नेविगेशन कंट्रोलर को जो है वो ऐड करते हैं। अब हमने इस नेविगेशन बार, नेविगेशन आइटम को सिलेक्ट करना है और टाइटल बार के अंदर लिखना है मोबाइल कंपनीज। और अब हमने लाइब्रेरी के थ्रू जो है बार बटन आइटम जो एक यूआई एलिमेंट है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है यहाँ पे इस नेविगेशन आइटम्स के अंदर, और इसकी जो सिस्टम आइटम है उसके अंदर प्रॉपर्टी सेलेक्ट करनी है डन। अब आपने असिस्टेंट एडिटर के थ्रू जो है इस bar button item done button का जो I B I, sorry I B action जो है वो क्रिएट करना है, तो उसको हमने जहाँ पे आपका view did load method close हो रहा है वहाँ पे हम इसको जो है वो कोड करेंगे। इसको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे जो आई बी एक्शन का जो नेम है वो लिखेंगे डन बटन प्रेस्ड। और चलिए इसको कनेक्ट कर देते हैं। और अब हमने यहाँ पे जो है वो कोडिंग करनी है, तो सबसे पहले स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं। बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे अनहाइड कर देता हूँ, व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलते हैं और अब हमने इस डन बटन प्रेस्ड के अंदर जो कोडिंग है वो हमने परफॉर्म करनी है। तो कोडिंग बड़ी इजी है। सबसे पहले यहाँ पे हमने प्रिंट स्टेटमेंट यूज़ करनी है, you have selected following mobile companies. और अब हम यहाँ पे फॉर लूप यूज़ करेंगे और हर एक सेलेक्टेड इंडेक्सेस जो हमारी एरे है उसके अंदर हर एक आइटम को इटरेट करेंगे और उसे वन बाय वन जो है वो हम प्रिंट करते जाएंगे। फ़ोन कंपनी लिस्ट और यहाँ पे इंडेक्स, सॉरी यहाँ पे इसको पास करेंगे, इंट कन्वर्जन करेंगे क्योंकि आइटम हमारी स्ट्रिंग में है, हमें उसे इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इंटीजर में कन्वर्ट किया और बाद में हमने यहाँ पे जो है इसको फोर्सली अनरैप करना है क्योंकि ये हमारे पास ऑप्शनल है। कोडिंग हमारी फ्रेंड्स हो चुकी है। अब हम इसको एक बार रन करके देखते हैं और देखते हैं क्या हमारी जो एग्जाम्पल है अब प्रॉपरली वर्क कर पाती है। तो मैंने ऐप जो है वो बिल्ड कर दी है। सिमुलेटर के अंदर देखते हैं ऐप हमारी प्रॉपरली जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है।
ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी जो है वो हमारा बेटर तरीके से जो है वो आ चुका है। और अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो जो डेटा है वो प्रॉपरली डिस्प्ले हो चुका है। तो चलिए किसी रो को सिलेक्ट करते हैं। जैसे ही मैंने उसको सिलेक्ट किया, आप देख पा रहे हैं अनटिक से वो टिक में कन्वर्ट हो चुकी है रो। और किसी और रो को मैं सिलेक्ट करता हूँ तो पहली अनटिक हो गई है और नई जो है वो टिक हो गई है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने एक ऑप्शन जो है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं की। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो Table View है हमारा, बाय डिफ़ॉल्ट जो Table View है उसके अंदर जो सिलेक्शन है वो सिंगल सिलेक्शन है। हमने इसको करना है मल्टीपल। तो यहाँ पे मेरे माउस का कर्सर देखिए, आपने इसको सेटिंग को करना है Multiple Selection और इसे एक बार फिर से रन करते हैं। अब आप सिमुलेटर के अंदर देखिए, अब मैं किसी दो रोज़ को सिलेक्ट करूँगा तो आप देख पा रहे हैं दोनों ही जो है वो सिलेक्टेड हैं। एक और रो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं जैसे ही डन बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हैं आउटपुट विंडो के अंदर मेरे पास लिखा आ चुका है you have selected Samsung, Nokia and Motorola. तो इसी तरीके से सैमसंग, नोकिया और मोटोरोला हमने सेलेक्ट किया था आ, यहाँ पे सिमुलेटर की एग्जांपल के अंदर। तो फ्रेंड स्टूडेंट, इस तरीके से आप जो है आ, जो हमारी जो मल्टीपल सिलेक्शंस हैं वो कस्टम सेल के अंदर जो है वो कस्टम कस्टमाइज जो टिक के थ्रू जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि किस तरीके से ये वाली एग्जांपल आपने तैयार करनी है, कोड करनी है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर एक वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स Students, वीडियो देखने के लिए thanks. इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए, प्रोग्रामिंग जो है वो सीखते रहिए।